फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल Market learner lover में। और यहाँ देखिए आज फिर से हम कुछ पैनी शेयर जो कि डेप्ट फ्री हैं, अपनी बुक वैल्यू से नीचे ट्रेड कर रहे हैं और प्रमोटर होल्डिंग अच्छी है, अच्छे फंडामेंटल्स हैं, ऐसे पैनी शेयर हम आज डिस्कस करने वाले हैं फिर से। तो चलिए देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले कहना चाहूँगा वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और देखिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसी ही वीडियो हमारे चैनल पर आपको मिलती रहती रहे हैं। साथ ही साथ अगर कोई शेयर आपकी नज़रों में है, आप डिस्कस करना चाहते हैं हमारे साथ, तो आप बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में। कोशिश करेंगे कि उस पर एक डिटेल वीडियो बना दी जाए। चलिए देखिए शुरू करते हैं। पहली कंपनी है, इसका मार्केट कैप है सिर्फ तीन लाख करोड़ का, सॉरी तीन करोड़ का, बहुत माइक्रो कैप कंपनी इसको बोलेंगे। और करंट प्राइस एक रुपये चौंतीस पैसे का है, हाई भी एक रुपये चौंतीस पैसे है, लो था एक रुपये बाईस पैसे का। और पी देखिए बहुत सस्ता ये मिल रहा है हमें ज़ीरो पॉइंट थ्री एट पर। और अगर बुक वैल्यू देखें, बहुत शानदार बुक वैल्यू पैंतीस रुपये पचास पैसे की है। और जो इंट्रिंसिक वैल्यू है इसकी, जो कि एक्चुअल वैल्यू होती है किसी भी शेयर प्राइस की, तो वो है दो सौ सत्तर रुपये। तो मान लीजिए यदि आज आप इसमें सिर्फ एक हज़ार शेयर लेके डालते हैं तो आपका जो इन्वेस्टमेंट होगा वो होगा तेरह सौ चालीस रुपये का। और जो इसकी एक्चुअल वैल्यू है, इंट्रिंसिक वैल्यू दो सौ सत्तर रुपये की, इसमें इसके हिसाब से जो है आपके शेयर की जो वैल्यू हो जाएगी वो तेरह सौ चालीस रुपये आपके हो जाएंगे, दो लाख और सत्तर हज़ार रुपये। तो कितना बड़ा एक multibagger रिटर्न आपको दे सकता है, आप समझ सकते हैं इस चीज़ को। ये प्रोज और कॉन्स देख लेते हैं कंपनी के। तो डेप्ट फ्री है कंपनी और बुक वैल्यू से ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो चार टाइम अपने ट्रेड कर रही है अभी। और कॉइन देखते हैं तो ये कॉइन में लिखी होती है चीज़, लेकिन कॉइन मुझे लगती नहीं है, क्योंकि देखिए लिखा है कंपनी जो है प्रॉफिट कर रही है बार बार, लेकिन डिविडेंड नहीं देती है। तो ये कोई गलत बात नहीं है, कंपनी दे या ना दे वो कंपनी की मर्जी है, तो कोई कौन ये हुआ नहीं। इसके देखिए कुछ पेयर कंपैरिजन देखते हैं। तो कंपनी जो है रियल्टी में आपको दिखाई देगी, सेक्टर इसका रियल्टी है और इंडस्ट्री आती है कंस्ट्रक्शन में। और इसके peer comparison DLF, Godrej property, Oberoi realty, तो ये कुछ बड़ी-बड़ी कंपनियां हैं जो इसके कंपैरिजन में आती हैं। कंपनी की अगर आप सेल्स की बात करें तो देखिए जो कभी 2021 में एक करोड़ तिरानवे लाख की होती थी, अब 10 करोड़ की हो चुकी है। बहुत शानदार एक ग्रोथ दिखाई है सेल्स में कंपनी ने। प्रॉफिट देखें तो प्रॉफिट भी देखिए एक लाख के हुआ करते थे, दो लाख के हो गए हैं, चार लाख, दो लाख, तो बढ़ रहे हैं प्रॉफिट भी धीरे धीरे। और सबसे बड़ी बात देखिए कि कंपनी के ऊपर कर्ज नहीं है, कंपनी पर रिजर्व हैं इक्यावन लाख के, लेकिन कर्जा आप देखेंगे तो बिल्कुल भी नहीं है, हमेशा से ही जीरो रहा है कंपनी का कर्जा। बहुत शानदार चीज़ ये लगी कंपनी के अंदर मेरे को। प्रोमोटर होल्डिंग देखते हैं तो प्रोमोटर्स के पास जो है इक्यावन परसेंट है और पब्लिक के पास है अड़तालीस परसेंट। तो बहुत शानदार एक पैटर्न हमें देखने को मिल रहा है ये भी प्रोमोटर होल्डिंग का भी। कंपनी का नाम है अंतरिक्ष इंडस्ट्री लिमिटेड। नाम से लगता है कि एयर स्पेस में काम करती होगी, लेकिन ये रियल एस्टेट और ट्रेडिंग में काम करती है। अगली कंपनी देख लेते हैं अपनी। तो ये जो हमारी दूसरी कंपनी है देखिए, ये भी सिर्फ तीन करोड़ उनहत्तर लाख की कंपनी है और करंट प्राइस है बारह का, निन्यानवे हाई था और लो है इसका दस का। पी देखिए जीरो पॉइंट जीरो फाइव पर बहुत बहुत सस्ता मिल रहा है। और बुक वैल्यू देखिए आठ सौ सैंतालीस की। साथ ही साथ अगर ये देखें आप डिविडेंड यील्ड चौदह सौ इक्कीस परसेंट, फेस वैल्यू दस, अट्ठाईस पॉइंट सात का आर ओ ई और आर ओ सी अड़तीस पॉइंट फाइव का। बहुत ही शानदार ये कंपनी दिखाई देती है हर तरफ से। तो इसमें भी आप मान लीजिए आप सौ शेयर लेके डालते हैं बारह रुपये की और दस पैसे के प्राइस से, मान लीजिए आप सौ रुपये सौ शेयर लेके डालते हैं तो बारह सौ दस रुपये आपका इन्वेस्टमेंट होगा और यही आपके बुक वैल्यू के हिसाब से हो जाएंगे आठ सौ सैंतालीस रुपये इंटू हंड्रेड, तो चौरासी हज़ार सात सौ रुपये आपके ये बन जाते हैं। बहुत शानदार। और साथ ही साथ डिविडेंड जो मिलता है चौदह सौ इक्कीस परसेंट का, इतने की तो कंपनी नहीं है जितने का डिविडेंड दे देती है, तो बहुत ही शानदार है ये डिविडेंड इनकम इसमें बहुत तकड़ी है। कुछ प्रोज और कॉन्ज देखेंगे तो देखिए कॉन्ज में तो कुछ भी नहीं है, बस लाइबिलिटी का है, एक करोड़ की लाइबिलिटी है, तो ये कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। और इधर देखिए डेप्ट फ्री कंपनी है, 0.01 टाइम्स अपने बुक वैल्यू से नीचे ये ट्रेड कर रही है। डिविडेंड यील्ड है इसका 1421 परसेंट का, सी ए जी आर है साढ़े बयालीस का पिछले पाँच साल का, और आर ओ ई देती है 25 से ऊपर का। तो बहुत ही शानदार दिखाई देती है ये वाली कंपनी। तो पेयर कंपैरिजन देखेंगे तो Bharat Forge, Sona, A I A engineering, Mahindra, कुछ बड़ी बड़ी कंपनियां जो इसके पेयर कंपैरिजन में आती हैं। सेल्स देखेंगे बढ़ती ही जा रही है, बढ़ती ही जा रही है, दो सौ इकतालीस, दो सौ छियासठ, तीन सौ, तीन सौ बहत्तर, चार सौ, चार सौ बहत्तर, पाँच सौ, अब हो गई है सात सौ अड़तालीस। अगर देखें देखिए प्रॉफिट तो चौदह करोड़ के प्रॉफिट से हो गए हैं अट्ठानवे करोड़, और हमेशा बढ़े ही हैं, कम कभी आपको नहीं दिखेंगे, तो बहुत शानदार है।
अर्निंग पर शेयर देखिए साहब कि जहाँ शेयर प्राइस है सिर्फ बारह रुपये का, वहाँ पर शेयर अर्निंग करता है दो सौ इकतालीस रुपये की, तो कितनी बड़ी बात है। इसीलिए सारा का सारा डिविडेंड में बांट देता है। अच्छा, इस चार करोड़ की कंपनी में 3.69 करोड़ की कंपनी में देखें रिजर्व 27 करोड़ के हुआ करते थे, लेकिन अब देखिएगा दो सौ चौवन करोड़ के हो गए हैं। और कर्जा कभी हुआ करता था उनतीस करोड़ का और अब हो गया है जीरो। तो कर्जा है नहीं बिल्कुल, रिजर्व हैं दो सौ चौवन करोड़ के और चार करोड़ की कंपनी है, मतलब कि लगभग लगभग साठ गुना तो रिजर्व है कंपनी के जितने की कंपनी है उससे। तो अगर साठ गुना भी पैसा करता है तो आप खुद समझ समझ लीजिए कितना बड़ा आपका पैसा ये बनने वाला है। प्रमोटर होल्डिंग भी अगर देखेंगे तो लगभग सत्तर परसेंट प्रमोटर्स के पास है, तीस परसेंट पब्लिक के पास है। शेयर होल्डिंग पैटर्न भी अच्छा नज़र आता है। कंपनी का लास्ट में नाम देख लेते हैं। कंपनी का नाम है देखिए टपारिया टूल्स लिमिटेड, बारह रुपये दस पैसे का करंट प्राइस। बहुत ही शानदार कंपनी मेरे को ये दोनों लगती हैं, आपको बताई हैं। इन्वेस्ट करना ना करना आपके ऊपर बात है, क्योंकि मैं इन्वेस्टमेंट की सलाह नहीं देता हूँ, बस एक नॉलेज पर्पज़ के लिए है ये। आप इन्वेस्ट करने से पहले अपनी रिसर्च ज़रूर कर लें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।